नमस्कार दोस्तों, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए rashid janhan द्वारा कृत कहानी अफ्तारी। रोजादार रोजा खुलवा दे, अल्लाह तेरा भला करेगा। आवाज़ें ड्योढ़ी से आई। डिप्टी साहब की बेगम साहिबा का मिजाज तो पहले ही चिड़चिड़ा था। ना मालूम कमबख्त ये सारे दिन कहाँ मर जाते हैं, रोजा भी तो चैन से नहीं खोलने देते। अल्लाह तेरा भला करेगा। कांपती आवाज फिर घर में पहुंची। नसीबन, अरे ओ नसीबन, देख वहां कुल्फी में कुछ जलेबियां परसों की बची हुई रखी हैं, फकीर को दे दे। नसीबन, क्या चाहिए? और भी कुछ? और क्या चाहिए, सारा घर उठा कर ना दे दे। नसीबन दुपट्टा संभालती हुई अंदर चली गई। बरामदे में तख्त पर बेगम साहिबा बैठी थी। दस्तरखान सामने बिछा था, जिस पर चंद इफ्तारी की चीजें चुनी हुई थी और कुछ अभी तली जा रही थी। मिनट मिनट में घड़ी देख रही थी कि कब रोजा खुले और कब वह पान और तंबाकू खाएं। वैसे ही बेगम साहिबा का मिजाज क्या कम था, लेकिन रमजान में तो उनके खुश मिजाजी नौकरों में एक कहावत की तरह मशहूर थी। सबसे ज्यादा आफत बेचारी नसीबन को आती थी। घर की पली चौकरी थी, बेगम साहिबा के सिवा दुनिया में कोई ना था और बेगम साहिबा अपनी उस ममता को नसीबन की अक्सर मरम्मत करते हुए पूरा कर लिया करती थी। हालांकि गर्मी रुखसत हो गई थी, फिर भी पंखा बेगम साहिबा के करीब रखा रहता था। जरूरत के वक्त नसीबन की खबर लेने के लिए काम में आता था। अरे क्या वहीं मर गई, निकलती क्यों नहीं? नसीबन ने जल्दी से मुंह पहुंचा और जलेबियां लेकर ड्योढ़ी की तरफ चली। इधर तो दिखा कितनी है। नसीबन ने आकर हाथ फैला दिया। उसमें सिर्फ दो जलेबियां थी। दो? बेगम साहिबा जोर से चीख पड़ी। अरे ओ उजड़ी, इसमें तो ज्यादा थी, इधर तो आ, क्या तू खा गई? जी नहीं, नसीबन मुंह ही मुंह में मिनमिनाई, लेकिन बेगम साहिबा की एक्सरे निगाहों ने जलेबी के टुकड़े नसीबन के दांतों में लगे देख ही लिए। बस फिर क्या था, आओ देखा ना ताओ, पंखा उठाकर पिल ही पड़ी। अरे ये, ये तेरा रोजा है, तुझसे आधा घंटा भी सब्र ना किया गया, ठहर तो मैं तुझे चोरी का मजा चखाती हूँ। अल्लाह तेरा भला करेगा, अपाहिज का रोजा खुलवा दे। अब नहीं अच्छी बेगम साहिबा, अब नहीं, अल्लाह साहब माफ कीजिए, अच्छी बेगम साहिबा अच्छी। नसीबन गिड़गिड़ाने लगी। अब नहीं, अब नहीं, नहीं कैसी, ठहर तो मुर्दार, तेरा दमीना निकाल कर छोड़ दूं, रोजा तोड़ने का मजा। तेरे बच्चों की खैर, रोजेदार का रोजा खोलो। जब बेगम साहिबा बेदम होकर हाँफने लगी तो नसीबन को धक्का देकर बोली, अब जा, जाकर फकीर को ये जलेबियां दिया, बेचारा बड़ी देर से छींक रहा है, और ले यह दाल भी।
बेगम साहिबा ने थोड़ी सी दाल भी नसीबन की मुट्ठी में डाल दी। नसीबन सिसकियां भरती हुई ड्योढ़ी पर आ गई। दो जलेबियां और दाल फ़कीर को दे आई। नई सड़क जो शायद कभी नहीं हो, अब तो पुरानी और रद्दी हालत में थी। उसके दोनों तरफ घर थे, बस कहीं कहीं कोई मकान जरा अच्छी हालत में नजर आता था। ज़्यादातर मकान पुराने और बोसीदा थे जो उस मोहल्ले की गिरी हुई हालत का पता देते थे। सड़क जरा चौड़ी थी, जिसकी रंगरेज धोबी, जुलाहे और लोहार वगैरह अलावा चलने फिरने के आंगन की तरह इस्तेमाल करने पर भी मजबूर थे। गर्मियों में इतनी चारपाइयाँ बिछी होती थी कि इक्का भी मुश्किल से निकल सकता था। उस मोहल्ले में ज़्यादातर मुसलमान आबाद थे। घरों के अलावा यहाँ तीन मस्जिदें थीं। उन मस्जिदों के मुल्लाओं में एक किस्म की होड़ लगी रहती कि कौन इन जाहिल गरीबों को ज़्यादा उल्लू बनाए और इनकी गाड़ी कमाई में से ज़्यादा हजम करे। ये मुल्ला बच्चों को कुरान पढ़ाने में से लेकर झाड़ फूक, ताबीज, गंडा यानी उन तरीकों के उस्ताद थे जिससे वे इन जुलाहों और लाहौरों को बेवकूफ़ बना सकें। ये तीन बेकार और फिजूल खानदान इन मेहनत करने वाले इंसानों के बीच में इस तरह रहते थे कि जिस तरह घने जंगलों में दीमक रहती है। उस मोहल्ले में एक टूटा हुआ मकान था। नीचे के हिस्से में कबाड़ी की दुकान थी और ऊपर कोई पंद्रह बीस खान रहते थे। ऊपर की मंजिल का बारजा सड़क की तरफ खुलता था। ये खान सरहद के रहने वाले थे और सब के सब सूद पर रुपए चलाते थे। हद से ज़्यादा गंदे थे ये लोग। मोहल्ले वाले तक सब उनसे डरते थे। एक तो ज़्यादातर लोग इनके कर्जदार थे और दूसरे इनकी निगाह ऐसी बुरी थी कि अकेली औरत की हिम्मत इनके घर के सामने से होकर निकलने को ना होती थी। दिन भर इनके घर में ताला रहता था। शाम को जब ये लोग वापस आते तो एक छोटी देग में गोश्त उबाल लेते, बाजार से नान लेकर उसी एक बर्तन में हाथ डालकर खाना खा लेते और चिचोड़ी हुई हड्डियां नीचे सड़क पर फेंकते जाते। जब इनके खाने का वक्त होता तो शाम को बहुत से कुत्ते जमा हो जाते और देर तक भौं भौं की आवाज़ें आती रहती। अपना पेट भरकर ये खान वही खोलकर बैठ जाते, हिसाब किताब करने लगते। फिर कुछ अपने कंबल बिछाकर और हुक्का लेकर सोने को लेट जाते और चंद मन चले शहर की मटर गश्ती को निकल खड़े होते। नमाज रोजे का एक सूद खाने वाला खान बड़ा पाबंद होता है और अपने को सच्चा मुसलमान समझता है। हालांकि उसके मजहब ने सूद लेने को बिल्कुल मना किया, लेकिन यह सूद को नफ़ा कहकर हजम कर जाता है और अपने खुदा के हुजूर में अपनी इबादत एक रिश्वत की शक्ल में पेश करता रहता है। आजकल रमज़ान था तो सब खान भी रोज़ा रखे हुए थे और इफ्तार के ख्याल से जल्दी घर लौट जाया करते थे। उनका दिल बहलाने का एक तरीका यह भी था कि अपने छज्जे पर खड़े होकर सड़क की सैर करें और जब कोई इक्का दुक्का औरत गुजरे तो उस पर आवाज़ें कसें। इनके सामने जो घर था उसकी खिड़कियां तो कभी खुलती ही ना थी। कभी कभार रोशनी से पता चलता कि कोई किराएदार आ गया है। आखिर को एक दिन छकड़े और तांगे आते और घर फिर फिर से खाली हो जाता।
एक दिन असगर साहब घर तलाश करते फिर रहे थे। इस घर को देखा, उस वक्त खान बाहर गए थे। घर में ताला पड़ा था। असगर साहब ने घर को पसंद किया, खासकर किराए को। सफ़ेदी वगैरह हो जाने पर अपने बीवी बच्चों और माँ के इस घर लेकर इस घर में आ गए। उनकी बीवी नसीमा को घर बहुत पसंद आया। अगर आसपास का मोहल्ला गंदा और बोसीदा हालत में है तो हुआ करे, लेकिन बीस रुपए में इतना बड़ा मकान कहाँ मिला करता है। घर को फौरन सजाने और ठीक करने का इरादा कर लिया। शाम को वह अपनी खिड़की में से झांक कर बाहर सड़क और बच्चों को ही भागदौड़ देख रही थी कि उसकी सास भी आ खड़ी हुई और बाहर देखने लगी और एकदम उई कहकर पीछे हट गई। ए देख, ए मोटे मुस्टंडे खानों को फूटे इनके दीदे, इधर देखकर कैसे हंस रहे हैं। नसीमा ने निगाह मोड़ी, देखा कि कई खान अपने छज्जे पर दांत निकाले उसकी तरफ घूर रहे हैं। नसीमा के उधर देखते ही खानों की फौज में एक हरकत हुई और वे जोर जोर से बातें करने लगी। शुक्र तो यह था कि उनका घर जरा तिरछा था, लेकिन फिर भी सामना तो खूब होता था। ए दुल्हन, खिड़की बंद करके हट जाओ, कैसा बेपर्दा घर असगर ने लिया है, मैं तो यहाँ दो रोज नहीं टिक सकती। नसीमा ने जवाब नहीं दिया और खानों की आंखों में आंखें डालकर बराबर देखती रही। सास यहाँ से बड़बड़ाती चली गई। मर्दों को कौन कहे जब औरतें ही शर्म ना करें। असगर और नसीमा की जिंदगी में अब से कुछ ने नहीं, कुछ अरसे से रुकावट पैदा हो गई थी। उन दोनों की मंगनी बचपन में ही हो गई थी। जैसे जैसे बढ़ते गए पर्दा भी बढ़ता गया, मगर आंख मिचौनी जैसे अपने यहाँ अक्सर मंगेतरों से होती है उनमें भी होती थी। और नौबत यहाँ तक पहुंच गई कि छुप छुप कर एक दूसरे को खत भी लिखा करते थे। असगर जब कॉलेज में पढ़ते थे तो नौजवानों का जमाना था, तबीयत में जोश था और उन लड़कों का साथ था जो मुल्क की आज़ादी का दर्द दिल में रखते थे। उसकी जोशीली तकरीरें और व्याख्यान अंग्रेजों के जुल्म, जमींदारों की बेगार, किसानों की मुसीबत, सरमायादारों की लूट और मजदूरों के संगठन के बारे में बहुत मशहूर थी। बोलने वाला गजब का था। छात्रों की दुनिया में वह हर जगह मशहूर था। देश को उससे बहुत आशाएं थी और नसीमा को उससे भी ज़्यादा। असगर अपने कॉलेज की ज़िंदगी की सब बातें नसीमा को लिखता रहता और जब वह अखबार में उसका नाम देखती तो नसीमा का सर गुरूर से ऊंचा हो जाता। उसकी किसी सहेली का भाई या मंगेतर कौमी लड़ाई में शामिल नहीं था। नसीमा ने अपने को एक नई ज़िंदगी के लिए तैयार करना शुरू किया। अक्लमंद को इशारा काफ़ी। होशियार लड़की थी, वह अपने समाज के रोगों को अच्छी तरह समझने लगी और साथ ही उनको सुधारने की तस्वीर भी अपने दिमाग में खींचने लगी। देश को आज़ाद करने और उसको सुख पहुंचाने के लिए वह हर किस्म का बलिदान करने की तैयारी करने लगी। आज़ादी के नाम से इसको इश्क हो गया था, वह उस पर अपनी जान भी कुर्बान कर सकती थी। जैसे ही असगर ने बीए किया, दोनों की शादी हो गई और साथ रहने से नसीमा का को पता चला कि असगर की रोशन ख्याली एक छोटे से दायरे के अंदर बंद है। उन्होंने इतना तो शुरू किया कि अपने चंद दोस्तों से बीवी को मिलवा दिया था। उन लोगों से बातचीत करने के बाद नसीमा की सोच व समझ में ज़्यादा तरक्की हो गई और उसको खुद आगे बढ़कर काम करने की ख्वाहिश हुई।
एक तरफ तो नसीमा का शौक और जोश बढ़ रहा था और दूसरी तरफ असगर आहिस्ता आहिस्ता ढीले पड़ते जाते। कहते कुछ थे और करते कुछ थे। जिस आसानी के साथ दोस्तों के साथ बहानेबाजी कर सकते थे वे नसीमा के साथ ना कर पाते। कभी कहते अभी तो हमारे यहाँ बाल बच्चा होने वाला है, फिर यह बच्चा छोटा है, कभी वहाँ वकालत ख़त्म कर लेने दो, वकालत ख़त्म ना की कि नौकर हो गए, नौकरी भी तो सरकारी और अपने पुराने दोस्तों से अलग होने वाली। आखिर कब तक नसीमा से अपने दिल का हाल छिपा सकते थे? बाहर तो बीवी बच्चों का बहाना था, लेकिन घर में क्या कहते? नसीमा भी समझ गई कि ये करने धरने वाले कुछ नहीं, सिर्फ बातें बनाने के हैं। जब भी पुराने दोस्त इत्तेफाक से मिल जाते तो फिर असगर साहब वही जवानी जमा खर्च शुरू कर देते और फिर अपनी गैर सियासी ज़िंदगी को एक मुसीबत बनाकर दोस्तों के सामने पेश करते और सब यही ख्याल करते कि नसीमा ही उनको बहकने की जिम्मेदार है। मियाँ की इस मौका परस्ती से दोनों के दिलों में गिरह पड़ गई और नसीमा ने एक खामोशी इख्तियार कर ली। अब तो असगर के दोस्त ढीले ढाले किस्म के वकील और सरकारी मुलाजिम ही थे, जिनमें सीआईडी वाले भी शामिल थे। नसीमा के पास अकेले बैठते हुए उन्हें एक उलझन सी होती, क्योंकि असगर के दिल में एक चोर था और वे जानते थे कि इस चोर का पता नसीमा को खूब अच्छी तरह से मालूम है। नसीमा की हर बात उनको एक ताना नजर आती थी। उसकी सर्द खामोशी से उनको झुंझलाहट हो जाती। उनका दिल चाहता था कि नसीमा के खूबसूरत चेहरे पर एक जोर का थप्पड़ मार कर बैठे। अगर नसीमा उनसे लड़ती, बातें सुनाती और ताने दे देकर दिल को छलनी कर देती तो उनको इतनी तकलीफ ना होती। असगर को उसकी खामोशी हिकारत से होती थी। इफ्तार का वक्त करीब था। इस खान दरीचे में मौजूद थे। कुछ खड़े थे, कुछ चाय पका रहे थे। नसीमा भी मैं असलम से के अपनी खिड़की से झांक रही थी। वह अब दो महीने के करीब उनको इस घर में आए हुए हो गए थे। खान उसकी सूरत और लापरवाही के आदी हो चुके थे। अब चाहे नसीमा वह घंटों खड़ी रहे, खान उनकी तरफ ध्यान न देते। उस वक्त भी उनकी आंखें कान करीब की मस्जिद की तरफ लगे हुए थे। इफ्तार में अभी देर बाकी थी। एक फ़कीर गली में से निकलकर सड़क पर आया। जिस तरह वह टटोलता हुआ चल रहा था उससे जाहिर होता है कि वह अंधा था। उसका सारा जिस्म कांप रहा था। जिस लकड़ी के सहारे वह चल रहा था वह भी मुश्किल से थाम सकता था। उसकी मुट्ठी में कोई चीज़ थी जो उसको हाथों के कांपने की वजह से दिखाई नहीं देती थी। वह आहिस्ता आहिस्ता बढ़कर नसीमा के घर के सामने एक दीवार से टेक लगाकर खड़ा हो गया। माँ, इस फ़कीर के हाथ में क्या है? नसीमा ने गौर से देखकर कहा, कुछ खाने की चीज़ मालूम होती है, तो खा क्यों नहीं लेता? रोजे में होगा शायद, अजान का इंतजार कर रहा होगा। अम्मा तुम रोजा नहीं रखती? नसीमा ने मुस्कुराकर बेटे की तरफ देखा और कहा, नहीं।
अब्बा ने दरोगा जी से क्यों कहा था कि उनका भी रोजा है? क्या अब्बा ने झूठ बोला था? नसीमा ने कुछ देर कर सोचकर जवाब दिया, तुम खुद उनसे पूछ लेना लेना तो अम्मा तुम रोजा क्यों नहीं रखती? तुम जो नहीं रखते, नसीमा ने असलम को छेड़ा। मैं तो छोटा हूँ, दादी अम्मा कहती है जो बड़ा हो जाए और रोजा न रखे तो दोजख में जाता है। अम्मा दोजख क्या होता है? दोजख दोजख वह तुम्हारे सामने तो है। कहाँ? असलम ने चारों तरफ गर्दन घुमाकर देखा। वह नीचे जहाँ अंधा फकीर खड़ा है, जहाँ वे जुलाहे रहते हैं, जहाँ वे रंगरेज रहता है और लोहार भी। दादी अम्मा तो कहती है दोजख में आग होती है। हाँ आग होती है, लेकिन ऐसी थोड़ी होती है जैसे हमारे चूल्हे में। दोजख की आग बेटा भूख की आग होती है। अक्सर वहाँ खाने को मिलता ही नहीं और मिलता है तो बहुत बुरा। थोड़ा सा मेहनत भी करनी पड़ती है और कपड़े भी दोजख वाले के पास फटे पुराने पैबंद लगे होते हैं। उनके घर भी छोटे छोटे अंधेरे जुआ और खटमलों से भरे होते हैं। और असलम मियाँ दोजख के बच्चों के पास खिलौने भी नहीं होते। कल्लू के पास भी खिलौने नहीं है। अम्मा वह क्या दोजख में रहता है? हाँ, जन्नत यह है जहाँ हम और तुम चाचा जान और खाला जान रहते हैं। बड़ा सा घर हो, साफ सुथरा, खाने को मजे मजे की चीजें, मक्खन, टोस्ट, फल, अंडा, सालन, दूध सब कुछ होता है। बच्चों के पास अच्छे कपड़े और खेलने के लिए अच्छी सी मोटर हो। तो अम्मा सब लोग जन्नत में क्यों नहीं रहते? इसलिए मेरी जान, जो लोग जन्नत में रहते हैं वह उन लोगों को घुसने नहीं देते। अपना काम तो करवा लेते हैं, उनको फिर दोजख में धक्का दे देते हैं। और वे अंधे भी हो जाते हैं। हाँ बेटा, दोजख में अंधे भी हो जाते हैं। तो वे खाते कैसे हैं? इतने में अजान की आवाज़ हुई और गोला चला। खान चाय पर लपके और बुढ़े फकीर ने जलेबियां जल्दी से मुंह में डाली और कांपता हुआ आगे बढ़ गया। उसके हाथ ज़्यादा कांपने लगे और सर भी जोर जोर से हिलने लगा। बड़ी मुश्किल से हाथ मुंह तक पहुंचाया और मुंह खोलकर जलेबियां मुंह में डालने लगा तो हिलने की बजाय जलेबियां हाथ से छूटकर जमीन पर गिर पड़ी। साथ ही बुड्ढा भी जल्दी से घुटनों के बल जमीन पर गिर पड़ा। कांपते हाथों से जलेबियां ढूंढने लगा कि उधर से एक कुत्ता जलेबियों पर लपका और जल्दी से जलेबियां खा गया। बुड्ढा निढाल होकर जमीन पर बैठ गया और बच्चों की तरह बिलख बिलख कर रोने लगा। खान जो इधर देख रहे थे उन्होंने यह सीन देखकर कह कहा लगाया और बुड्ढे की शक्ल व सूरत और बेचारगी पर हंस हंस के लोटपोट होने लगे। छोटा असलम सहम कर नसीमा से चिपट गया और बोला, अम्मा। उसके नन्हे से दिमाग ने पहली दफा दोजख की असली तस्वीर देखी। नसीमा ने खानों की तरफ गुस्से से देखकर कहा, ये लोग। असलम ने फिर दबी आवाज में कहा, अम्मा। नसीमा ने झुककर उसे गोद में उठा लिया और उसकी आंखों से आंखें मिलाकर जोर से कहा, मेरी जान, जब तुम बड़े होंगे तो इस दोजख को मिटाना तुम्हारा ही काम होगा। और माँ तुम? मैं बेटा अब इस कैद से कहाँ जा सकती हूँ? क्यों? अभी तो तुम दादी की तरह बुढ़ी नहीं हुई, चलो ना। नन्हे असलम ने माँ की संजीदगी की नकल करते हुए जवाब दिया, तुम भी चलना अम्मा। अच्छा मेरे लाल, मैं तेरे साथ जरूर चलूंगी।